नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं Biharwala Rjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्रुप डी का जो है चौथा फेज का जो है शेड्यूल जारी कर दिया एग्जाम का, तो उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। अभी तुरंत जो है वेबसाइट पे जो है नोटिस आया है फोर्थ फेज का कि एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होगा फोर्थ फेज का, ये सब कुछ इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों हमारे चैनल पे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और रेलवे अप्रेंटिस ये सब से जुड़ा हुआ जितना भी खबर है आपको हमारे चैनल पर मिलेगा, तो सब्सक्राइब करें। दोस्तों अभी चलते हैं नोटिस आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं और नोटिस में आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं कि कब से कब एग्जाम होगा और कौन-कौन से आरआरसी वाले एग्ज़ाम दे सकते हैं। दोस्तों अभी हम जो है भोपाल का वेबसाइट पे आ गए हैं, आरआरबी भोपाल पे, और यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे अभी आपको दिखाते हैं नोटिस डाउनलोड करके। यहाँ पे नोटिस का नोटिफिकेशन आया, अभी देख सकते हैं, notice on exam schedule for CBT phase four. तो यहाँ से आपको क्या करना है, नोटिस डाउनलोड करना है, उसके बाद आप देख सकते हैं। तो नोटिस अभी हम डाउनलोड करते हैं और उसके बाद स्टेप बाय स्टेप आपको समझाते हैं। दोस्तों अभी जो है हम डाउनलोड कर लिए हैं नोटिस को और आपको समझाते हैं कि कौन-कौन से आरआरसी के लिए ये जो है एग्ज़ाम का शेड्यूल जारी हुआ है। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं कि notice exam schedule for CBT fourth phase. यहाँ पे एक नंबर में देखिए लिखा हुआ है CBT above CEN will held multiple phase. Now it inform that fourth phase of the examination fourth phase schedule for उन्नीस नौ दो हज़ार बाईस, यानी उन्नीस सितंबर से लेके सात अक्टूबर, उन्नीस सितंबर से लेके सात अक्टूबर तक जो है एग्ज़ाम चलेगा फोर्थ फेज का। और कौन-कौन से आरआरसी वाले के लिए है ये सब कुछ हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि उन्नीस नौ दो हज़ार बाईस से सात दस दो हज़ार बाईस और जो गवर्नमेंट गाइडलाइंस है कोविड नाइन्टीन का वो सब कुछ फॉलो करके होगा। और फेज़ टू आप देखिए दो नंबर में लिखा हुआ है phase four we held various cities all over India group comprising of three RRCs. पहला नंबर में है central railway Mumbai, eastern railway Kolkata. दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि आप जानते हैं कोलकाता का नहीं हुआ था और आपका मुंबई का नहीं हुआ था सेंट्रल रेलवे का, और गोरखपुर, ये तीनों का नहीं हुआ अभी एग्ज़ाम। तो इन्हीं तीनों का जो है नाम दिया गया है। नॉर्थ सेंट्रल आपका नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे गोरखपुर और मुंबई हो गया आपका सेंट्रल रेलवे और ईस्टर्न रेलवे कोलकाता, ये तीनों आरआरसी का जो है एग्ज़ाम होना है उन्नीस से लेके आपका सात अक्टूबर के बीच। अब देखिए यहाँ पे तीन नंबर में लिखा हुआ है the link for viewing the exam city date will be made will be latest ग्यारह बजे से एक बारह मतलब नौ दो हज़ार बाईस, यानी बारह सितंबर से जो है एग्ज़ाम सिटी वगैरह आप चेक कर सकते हैं। और आपका जो एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा वो चार दिन पहले होगा, एग्ज़ाम जो स्टार्ट होगा यानी उन्नीस तारीख से चार दिन पहले जो है आप इसका जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और बारह सितंबर से जो है आप एग्ज़ाम सिटी चेक कर सकते हैं कि आपका कहाँ पे एग्ज़ाम कौन से दिन है और कब कहाँ पे दिया जाएगा सेंटर, ये सब कुछ आप देख सकते हैं और ये सब कुछ आपको समझ में आएगा। लेकिन एडमिट कार्ड आप अगर डाउनलोड करने की बात करें तो उन्नीस के चार दिन पहले, यानी कि मान के चलिए पंद्रह तारीख से आप जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करना स्टार्ट कर देंगे पंद्रह सितंबर से, और आपको एग्ज़ाम सिटी वगैरह बारह सितंबर से आप देख सकते हैं। तो यही अपडेट निकल के आया। तो जो भी बच गए थे एग्ज़ाम देना, ये देखिए अभी का नोटिस है नौ नौ दो हज़ार बाईस का है, अभी तुरंत जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों जो अभी कोलकाता वाले हैं, मुंबई वाले जो बच गए थे और गोरखपुर वाले, ये सभी अच्छे से तैयारी करें और एग्ज़ाम को दें और अच्छे से एग्ज़ाम दे के आएँ, ताकि इसी बार सिलेक्शन हो आपका, क्योंकि जान ही रहे हैं कि एग्ज़ाम कितना लेट लेट से हो रहा है। नेक्स्ट वैकेंसी कब देगा नहीं देगा, वैकेंसी वैसे आने वाला है, लेकिन फिर भी आप अच्छा से एग्ज़ाम दे के इसी में सिलेक्शन पा लें, क्योंकि जितना जल्दी आप सिलेक्शन पा लीजिएगा उतना अच्छा रहेगा। तो ऑल the best. और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।